पिछले लेक्चर में हमने टेक्स्ट को एक्सप्लोर किया, हमने देखा कि हम किस तरह से अपने टाइप टूल से टेक्स्ट लिख सकते हैं और हमने लेगेसी टाइटल की कुछ ऑप्शंस देखी। कुछ फर्दर उसकी ऑप्शंस देखते हैं, काफ़ी इंटरेस्टिंग है हमारे पास कि किस तरीके से हम अपने टेक्स्ट को स्क्रॉल कर सकते हैं या फिर हम उसको रोल कर सकते हैं, इसमें रोल के नाम से है, या फिर हम उसको क्रॉल कर सकते हैं, मतलब आप उसको स्क्रीन के लेफ़्ट या स्क्रीन के राइट पे किस तरह मूव कर सकते हैं। तो आइए हम इसको देखते हैं। जी, तो हम उसी अपने जो लास्ट लेक्चर में हम कर रहे थे उसी को कंटिन्यू करते हैं। हमने यहाँ पर टेक्स्ट स्टिल टेक्स्ट बना लिया था, एज अ टाइटल हम इसको यूज़ कर सकते हैं, जहाँ पर भी चाहते हैं हम इसको प्लेस कर सकते हैं। अब आप देख रहे हैं हम ब्लैक पर इस वक्त हैं। इसको मैं डबल क्लिक करूँगा यहाँ से और आप देख सकते हैं इस वक्त के इसकी पोजीशनिंग वही है। इसको मैं चाहूँ तो सेंट्रली अलाइन कर लूँ यहाँ पर स्क्रीन के। तो अभी जो ऑप्शन हम देखने लगे हैं वो हम यहाँ पे जाएंगे, जिसमें हमारे पास लिखा आता है कि या तो हम इसको रोल कर सकते हैं या क्रॉल कर सकते हैं। ये text new title based on current title के साथ एक छोटा सा हमारे पास आइकन मौजूद है। इस पर मैं क्लिक करूँगा तो मेरे पास रोल क्रॉल ऑप्शंस हैं ये, और मैंने इसको करना है रोल। आप देख सकते हैं इस वक्त मेरे पास और नीचे ऑप्शन भी विजिबल हैं। अगर मैं यहाँ से स्टार्ट ऑफ स्क्रीन करूँगा तो ये इसको ऑटोमेटिकली स्क्रीन के नीचे से लेकर आएगा एम्प्टी एरिया से, और आहिस्ता आहिस्ता इसको अपनी फाइनल पोजीशन पे ले आएगा। हम इसको ओके करते हैं। यहाँ से मैं इसको बंद करूँगा। जैसे कि हमने बात की कि टाइमलाइन पे ही वो पड़ा हुआ है तो वैसे ही काम करेगा। अब हम इसको प्ले करते हैं यहाँ से, तो आप देखिएगा तो ये आपके पास ऑफ स्क्रीन मतलब नीचे से ये टेक्स्ट इन होना शुरू हो गया और इसका आउट पॉइंट तक ये वो होगा जो इसकी फाइनल पोजीशन थी। अगर इसकी स्पीड आपको बढ़ानी हो तो आप इसको एज अ क्लिप ट्रीट कर सकते हैं। आप जस्ट इसको यहाँ से अपने सिलेक्शन टूल से ही कम करेंगे तो आपके पास इसकी स्पीड बढ़ जाएगी। अब आप देख सकते हैं कि इसकी स्पीड में वाज़ेह डिफरेंस है। मैं इसको डबल क्लिक करूँगा दोबारा, मेरे पास अगेन लेगेसी टाइटल खुल जाएगा सेम फाइल, और मैं इसकी रोल क्रॉल ऑप्शन में गया। मैंने इसको यहाँ से स्टार्ट ऑफ स्क्रीन किया था। अगर मैं एंड ऑफ स्क्रीन की ऑप्शन भी कर दूंगा, यहाँ से इसको बंद करूँगा। अब आप देख सकते हैं कि जो टेक्स्ट है, ट्रांजिशन हटाते हैं, हम उसको प्ले कर रहे हैं।
तो इतने ही क्लिप के अंदर जितने आपकी इसकी ड्यूरेशन थी, जितना हमने इसको खुद सेट किया था, उसके अंदर ये ऑफ स्क्रीन से शुरू हुआ, मतलब ब्लैक एरिया है इस वक्त, नीचे से वो शुरू हुआ, रोल हुआ और रोल होता होता वो दोबारा से स्क्रीन से बाहर चला गया, क्योंकि हमने दोनों ऑप्शन पे क्लिक कर दिया था जो कि स्टार्ट ऑफ स्क्रीन और एंड ऑफ स्क्रीन था। इसकी ड्यूरेशन फर्दर तेज़ करना चाहते हैं तो हम इसको और छोटा कर सकते हैं यहाँ से, और अगर आप इसको स्लो करना चाहते हैं तो आप इसको बढ़ाएंगे तो इसकी स्पीड ऑटोमेटिकली स्लो हो जाएगी। आप इसको ब्लैक के ऊपर भी यूज़ कर सकते हैं, आप इसको फर्दर किसी वीडियो के ऊपर भी यूज़ कर सकते हैं। और अक्सर मूवीज़ में अगर आपने देखा हो तो इसके क्रेडिट इस तरह चल रहे होते हैं कि आप इसको ज़्यादातर नेम अपने एंड क्रेडिट्स में यूज़ कर सकते हैं। और अक्सर हमने देखा है कि वीडियोस में क्या होता है कि आपकी एक वीडियो में भी इफ़ेक्ट कंट्रोल विंडो से हम इसको कर सकते हैं इधर साइड पे, या फिर हम इसको थोड़ा सा छोटा कर लें और इस तरफ कर लें। इसको भी हम चाहें तो यहाँ से इधर अलाइन कर लें और सेफ मार्जिन का ख्याल रखते हुए। तो आप देख रहे हैं कि आपकी वीडियो भी साथ चल रही है और आप पूरे यहाँ पर अपने क्रेडिट्स भी दे सकते हैं। फर्दर ये है कि इस विंडो के अंदर आप चाहें तो मैनुअली अपने टेक्स्ट को फर्दर टाइप कर सकते हैं। उस बॉक्स को मैंने डबल क्लिक किया जो कि यहाँ पर मेरे पास बना हुआ था इस तरह से। जब मैं इसको डबल क्लिक करूँगा तो ये मुझे एडिट करने की ऑप्शन दे देता है। मैं इस पर चाहूँ तो और जितना मर्ज़ी टेक्स्ट ऐड करना चाहूँ कर सकता हूँ। और उसके अलावा आप चाहें तो कहीं पर लिखे हुए टेक्स्ट को, मिसाल के तौर पे आपने माइक्रोसॉफ्ट वर्ड के अंदर प्रॉपर क्रेडिट्स लिखे हुए हैं और बहुत ज़्यादा नाम है, आप चाहें तो उसको वहाँ से भी कॉपी पेस्ट करके यहाँ पे ला सकते हैं। और फर्दर जितने भी आपके पास ऑप्शंस मौजूद हैं उनके थ्रू आप इसकी एडजस्टमेंट कर सकते हैं। तो ये तो था हमारा रोलिंग टेक्स्ट। सेम टेक्स्ट को ही हम देखते हैं, अगर हम यहाँ पर रोलिंग की जगह अगर हम इसको क्रॉल कर दें और हम इसको यहाँ से ओके करेंगे, विंडो को अपनी बंद करते हैं। अब सेम टेक्स्ट जो था हमारा, थोड़ी सी स्पीड इसकी तेज़ कर लेते हैं हम। तो आप देख रहे हैं कि ये राइट टू लेफ़्ट क्रॉल कर रहा है। यहाँ से इसकी हम इसको रीसेट कर देते हैं क्योंकि इसकी मोशन की प्रॉपर्टीज़ भी हमने कुछ चेंज की हुई हैं। हम इसको यहाँ से दोबारा चेक करते हैं ब्लैक पे ताकि आपको बेहतर तरीके से नज़र आ सके। और यही ऑप्शन अगर मैं इसको यहाँ पर क्रॉल राइट कर दूँगा तो अब ये लेफ़्ट से राइट की तरफ क्रॉल हो जाएगा।
ये नॉर्मली आपने देखा होगा कि आपके पास नीचे स्क्रीन पे टेक्स्ट क्रॉल हो रहा होता है, जिसको ब्रॉडकास्ट में नॉर्मली टिकर भी बोला जाता है कि नीचे स्क्रॉल हो रहा होता है या फिर क्रॉल हो रहा होता है। तो बेसिकली वो भी आप इस तरीके से बना सकते हैं। ऐसे केसेस में आप चाहें तो इसको एक साथ ही अलाइन कर लें, आप इसको अलग अलग मत रखें। आप चाहें तो फर्दर इसकी पोजीशनिंग जहाँ पर रखना चाहते हैं वहाँ पे रखें। और अक्सर हमने देखा होगा एक शेप भी आप बना सकते हैं और इसका हम कलर चेंज कर देते हैं शेप का। यहाँ पर हमारे पास ऑप्शंस हैं, हम इसको मे बी ब्लू कर देते हैं। और फर्दर हम चाहेंगे कि इसको हम इस पर राइट क्लिक करें अगर, तो अरेंज में जाके हमारे पास, क्योंकि हमें ये पीछे चाहिए और आगे हमें अपना टेक्स्ट चाहिए, तो हम इसको सेंड बैकवर्ड करेंगे तो हमारे पास हमारा टेक्स्ट नज़र आ जाएगा। फर्दर हम इसको चेंज करना चाहें तो कर सकते हैं। तो अभी जो है आपके पास, अगर मैं इस सेम फाइल को बंद कर दूंगा तो ये बैकग्राउंड के साथ पूरा मूव करेगा। और अगर आप इसको दोबारा से क्रॉल लेफ़्ट कर देंगे तो ये लेफ़्ट की तरफ मूव करेगा। अगर आप चाहते हैं कि आपका ये बैकग्राउंड जो है ये स्टैटिक रहे और आपका जो टेक्स्ट है सिर्फ वो मूव करता रहे या फिर वो लूप होता रहे, तो आप ये कर सकते हैं कि उसको बैकग्राउंड का जो आपकी शेप है उसको आप अलग लेयर में रख सकते हैं और जो आपका टेक्स्ट है उसको आप एक सेपरेट लेयर में रख सकते हैं, ताकि आप बैकग्राउंड को स्टैटिक रखें, उसमें आप उसको क्रॉल ना करें और उसको आप फिक्स रखें और उसके बाद आप अपना इस टेक्स्ट को लूप कर सकें, अलग से ट्रीट कर सकें। तो ये अभी दो ऑप्शंस हमने देखी, हमने रोलिंग टेक्स्ट देखा, हमने क्रॉलिंग टेक्स्ट देखा। हम चाहें तो इसको डुप्लीकेट भी कर सकते हैं अगर हमें इसमें और कुछ डिफरेंट चीज़ें लिखनी है, लेकिन हम चाहते हैं कि इसका स्टाइल सेम रहे, इसका फॉन्ट सेम रहे और जिस तरीके से ये मूव कर रहा है सारी चीज़ें, पोजीशन, अलाइनमेंट वगैरह सब कुछ सेम रहे। तो यहाँ पर मेरे पास एक और ऑप्शन है, new title based on current title. तो बेसिकली वो इसको एक सेव एज कर देगा या इसको डुप्लीकेट कर देगा। आप देख रहे हैं टाइटल टू के नाम से उसने बना दिया है टाइटल टू। यहाँ से मैं चाहूँ तो चेंज भी इसको कर सकता हूँ। मे बी मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ लाहौर पाकिस्तान। प्रोजेक्ट विंडो में मेरे पास टाइटल टू भी ऐड हो चुका है। आप देख सकते हैं कि इसमें आपके पास ये था और अब आपके पास लाहौर पाकिस्तान। इसकी स्पीड नॉर्मल करने के लिए, स्लो करने के लिए आपको इसको बढ़ाना पड़ेगा इसे।
तो ये था आपके पास क्रॉलिंग टेक्स्ट। काफ़ी ज़्यादा यूजेज है इसका इंफॉर्मेशन के लिए, बाज़ दफ़ा आपको पूरा पूरा इसको लूप में देना पड़ता है। तो आप याद रखिएगा, आप चाहें तो इसका बैकग्राउंड अलग कर सकते हैं। जो नीचे एक ब्लू पट्टी हमने लगाई थी वो एक अलग टेक्स्ट की लेयर में हो सकती है, क्योंकि लेयर्स इसीलिए होती है हमारे पास। और उसके बाद जो आपका टेक्स्ट है वो एक अलग क्रॉलिंग टेक्स्ट जो है वो बेसिकली अलग लेयर में हो सकता है। जिस तरह लेयर टू में आपके पास एक बैकग्राउंड है और लेयर थ्री में आपके पास एक रोलिंग टेक्स्ट है। तो ये जो मैंने आपको बताया, आप इसको प्रैक्टिस ज़रूर कीजिएगा। और बाकी इसके बाद हम थोड़ी सी और चीज़ें एक्सप्लोर कर सकते हैं कि हम लोअर थर्ड्स पे किस तरह काम करते हैं। अगर हमने प्रॉपर नेम बैंड देना है, हम नेक्स्ट लेक्चर में उस पर बात करेंगे।